नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का अपने YouTube channel U P R T O U Prayagraj में स्वागत है। साथियों, आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि जो आपका MA English है, क्या साथियों, जो आपका MA English है, यानी यदि आप ओपन यूनिवर्सिटी से MA English से साथियों आप पढ़ रहे हैं और आपको असाइनमेंट पेपर डाउनलोड करना है तो उसी साथियों आप कहाँ से डाउनलोड करेंगे और उसमें आपके कितने टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं, जो आपका न्यू एजुकेशन पॉलिसी है, यानी जो आपकी नई शिक्षा नीति है, इसके तहत साथियों आपका देखिए एक सेमेस्टर का जो यहाँ पे असाइनमेंट पेपर जारी किया गया है फर्स्ट सेमेस्टर इंग्लिश का, तो इसको साथियों आप कैसे डाउनलोड करेंगे या कितनी नंबर का आपका जो है पेपर है और कितने खंडों में यहाँ पे क्वेश्चन पूछे गए हैं और कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं साथियों, इन सब के बारे में पूरी विस्तृत डिटेल, पूरी विस्तृत जानकारी हम आपको अपने इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो साथियों यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर यदि आप नए हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर लें, क्योंकि हम ओपन यूनिवर्सिटी से रिलेटेड नए नए अपडेट और नई नई जानकारी साथियों आप तक पहुंचाते रहते हैं, जो U P R T O Prayagraj university द्वारा जारी किया जाता है। ठीक है, और हम आपको बता दें जो आपका एडमिशन साथियों यानी 20 अक्टूबर क्या है, 20 अक्टूबर साथियों आपका लास्ट डेट है एडमिशन लेने का। तो यदि आप ओपन यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप 20 अक्टूबर तक जो है U P R T O Prayagraj university में एडमिशन ले सकते हैं। इसके अलावा साथियों इसकी जो पीडीएफ फाइल है आप UPRTOU की ऑफिशियल वेबसाइट से भी जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, और यदि वहां से आप इसको नहीं डाउनलोड कर पाते हैं तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक साथियों आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ से आप हमारे Telegram Channel पर जाके भी इसकी पीडीएफ फाइल को प्राप्त कर सकते हैं। और जब इसकी पीडीएफ फाइल साथियों आपके सामने इस प्रकार से देखिए डाउनलोड होकर आएगी तो यहाँ पर देखिए आपको देखने को मिलेगा सीजन 2023-24 और मैक्सिमम जो आपका मार्क है, यानी ये आपका एक पेपर जो हुआ 30 नंबर का है साथियों। यहाँ देखिए आपको दिया गया मैक्सिमम, मैक्सिमम जो आपका मार्क है वह 30, यानी 30 नंबर का आपका पेपर है। यहाँ पे देखिए आपका जो कोर्स कोड है एम ए ई एन एक सौ एक, ये भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और सबसे पहले यहाँ पे मिलेगा आपका सेक्शन ए, और सेक्शन ए में जो आपके क्वेश्चन यहाँ पे देखिए पूछे गए हैं कि शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, ठीक है, अप्रोक्स 200 टू 300 वर्ड, यानी ये आपके लघुत्तरीय प्रश्न है। जो आपका सेक्शन ए है साथियों ये आपका लघुत्तरीय प्रश्न है। इनका उत्तर जो है आपको लिखना हुआ केवल 200 से लेकर 300 शब्दों में ही लिखना है। ठीक है, यानी सेक्शन ए में जो आपके क्वेश्चन पूछे गए, कितने क्वेश्चन पूछे गए ये भी हम आपको यहाँ पे दिखाते हैं। टोटल साथियों यहाँ पे देखिए एक से लेकर टोटल छः क्वेश्चन आपको पूछे गए हैं और छः क्वेश्चन के आपको आंसर लिखने हैं। ठीक है, छः जो यहाँ पे क्वेश्चन आपको दिए गए हैं इनके छः क्वेश्चन को आपको आंसर लिखने हैं और आंसर आपको केवल 200 से लेकर 300 शब्दों में लिखने हैं, यानी आप 2 से 2.5 पेज लिखेंगे साथियों तो आपका जो है 200 से 300 पेज क्या होगा साथियों कंप्लीट हो जाएगा, यानी उससे ऊपर भी हो जाएगा। ठीक है, तो इतना आप लिखेंगे और बाकी इसका जो आंसर साथियों आप बुक से देख कर लिख सकते हैं। जो जब आप एडमिशन लेते हैं तो एडमिशन लेने के बाद साथियों लगभग 30 से लेकर 60 दिन के भीतर ही आपको क्या दिया जाता है, पोस्ट ऑफिस द्वारा बुक जो आपके पास भेजी जाती है, तो आप उस बुक से देख कर इसका आंसर लिख सकते हैं। और यदि आपके पास बुक भी नहीं अवेलेबल है और अभी तक बुक नहीं आई साथियों, तो आप अपने एच डी सेंटर से संपर्क करें, जहां से आपने एडमिशन लिया जिस एच डी सेंटर से, उस एच डी सेंटर पर आप संपर्क करें तो वो आपको बता देंगे कि आपको बुक कब तक मिलेगी, ठीक है। <clears throat> इसके अलावा <clears throat> आप ऑनलाइन भी क्या कर सकते हैं, ऑनलाइन भी सर्च करके इसके आंसर को साथियों आप लिख सकते हैं, ठीक है। और जो आपको असाइनमेंट कॉपी होती है साथियों, जो इसकी असाइनमेंट कॉपी होगी, क्या होगी, जो असाइनमेंट कॉपी होगी साथियों, वो भी आपको एच डी सेंटर द्वारा ही दिया जाता है। तो आप अपने एच डी सेंटर से बराबर संपर्क बनाए रखेंगे और वहाँ से आप असाइनमेंट कॉपी भी क्या करेंगे, ले लेंगे, ठीक है। और यदि वो आपको असाइनमेंट कॉपी नहीं देंगे तो भी आपको बताएंगे कि आप ए फोर साइज़ का या फिर ए थ्री साइज़ का आप कॉपी लेकर उसमें आप अपना असाइनमेंट क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद साथ में जो आपका सेक्शन बी है, देखिए सेक्शन बी में जो आपका क्वेश्चन है वह लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। Approx five hundred to eight hundred word, यानी पाँच सौ से लेकर साथियों आपको यहाँ पे दिया गया है पाँच सौ से लेकर आठ सौ शब्दों में आपको इनके आंसर लिखने हैं, जो यहाँ पे लॉन्ग आंसर टाइप आपका क्वेश्चन दिया गया है सेक्शन बी में। और टोटल यहाँ पे जो आपका क्वेश्चन देखिए तीन ही क्वेश्चन भी आपको यहाँ पे पूछा गया है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे तीन क्वेश्चन पूछा गया है, सात आठ और नौ, यानी केवल तीन ही क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है। और तीनों क्वेश्चन का आंसर आपको पाँच सौ से लेकर साथ में केवल आपको क्या करना है, आठ सौ शब्दों में लिखना है, ठीक है। जितने भी यहाँ पे पेपर देंगे, जैसे देखिए आपका पहला पेपर है एम ए ई एन एक सौ एक, ये आपका पहला पेपर है। इसके बाद और आप नीचे आएंगे, दूसरा है एम ए ई एन एक सौ दो, ये देखिए आपका दूसरा पेपर है साथियों। इसके अलावा साथियों और भी आप नीचे आएंगे, और भी नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए आपको दिया गया है एम ए ई एन एक सौ तीन, ये आपका तीसरा पेपर है, ठीक है। इसके बाद और भी आप नीचे आएंगे तो यहाँ देखिए आपको दिया गया है एम ए ई एन एक सौ चार, ये आपका चौथा पेपर है। उसके बाद और भी आप नीचे आएंगे तो और भी नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए आपको दिया गया है एम ए ई एन एक सौ पाँच, यानी ये आपका पाँचवा पेपर है, ठीक है। तो एक सेमेस्टर में साथियों यहाँ पे देखिए आपका पाँच पेपर दिया गया है। तो अभी जो नई एजुकेशन आपकी नीति है, नई शिक्षा जो आपकी नीति साथियों, इसके तहत जो है आपका कहीं कहीं पर पाँच क्वेश्चन दिया गया है, कहीं कहीं पे आपका तीन क्वेश्चन, तीन मतलब पेपर दिया गया है। तो आप बिल्कुल भी कन्फ्यूजन में नहीं रहेंगे क्योंकि अभी भी आपका पूरा क्लियर नहीं हुआ है, ठीक है। क्योंकि देखिए जो आपका एम ए है, क्या है, जो आपका M A, M A sociology था साथियों, इसमें जो एक सेमेस्टर में आपका तीन पेपर दिया गया है। यहाँ पर देखिए आपका MA English जो आपका है, क्या है जो आपका इंग्लिश, इसमें देखिए पाँच पेपर दिया गया है एक सेमेस्टर में। तो कहीं कहीं पर आपके बदलाव किए गए हैं, कहीं कहीं पर आपके तीन ही पेपर हैं और कहीं कहीं आपके पाँच ही पेपर हैं। तो आप इनसे बिल्कुल भी नहीं घबराएंगे। यदि तीन, तीन पेपर दिया गया है एक सेमेस्टर में तो आप तीन पेपर का असाइनमेंट पेपर लिखेंगे, और यदि आपको पाँच दिया गया है तो आपको पाँच को, पाँच ही पेपर का आपको क्या करना होगा, अपना असाइनमेंट कॉपी लिखना होगा, ठीक है। बाकी साथियों जल्द ही हम क्लियर कर देंगे आपका कि कितने पेपर में जो है एक एक पेपर, एक एक मतलब विषय में हम आपको बता देंगे कि एमए में आपके कितने पेपर होंगे, एक सेमेस्टर में और सेकंड सेमेस्टर में, MA Hindi में, एम ए जियोग्राफी में, एम ए हिस्ट्री में, एम ए सोशोलॉजी में, या फिर आपका MA English में, एम ए संस्कृत में, इन सब के बारे में हम जल्दी आपको एक अपडेट देंगे, ठीक है। बाकी साथियों जो यहाँ पे जारी किया गया है वो डिटेल हमने आपको यहाँ पे बता दिया है। और इसके अलावा भी यदि आपके मन में कोई डाउट और कोई क्वेश्चन साथियों तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं और हम साथियों वही जानकारी आप तक पहुँचाते हैं जो UPRTOU PRAYAGRAJ university द्वारा जारी किया जाता है। हम कोई अपने मन से आपको नहीं बताते, जो आपको देखिए यहाँ पे यहाँ पे दिया जाता है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जो जारी किया जाता है वही अपडेट, वही जानकारी हम आपको देते हैं ताकि आपके लिए क्या हो, हेल्पफुल हो, ठीक है। और इसके अलावा भी यदि आपको मन में कोई डाउट रहता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम उसका जवाब साथियों आप तक जरूर पहुँचाएंगे। तो फिलहाल साथियों इस वीडियो में इतना ही, और आपको समझ में आ गया होगा यहाँ पे एक सेमेस्टर में कितने। और एक चीज़ और आप ध्यान देंगे कि इसका आंसर जो है आप दो तरीके से लिख सकते हैं। एक तो आपके पास यदि बुक अवेलेबल है तो बुक से देखकर आप जो है इसका आंसर लिख सकते हैं, और नहीं तो साथियों आप क्या कर सकते हैं, आप ऑनलाइन भी सर्च करके इसका आंसर को अपने असाइनमेंट कॉपी को लिख सकते हैं। और अपने असाइनमेंट कॉपी को यदि आप अच्छा नंबर प्राप्त करना चाहते हैं तो अपने असाइनमेंट में आप साफ-साफ लिखेंगे। यदि आपको मान लीजिए शॉर्ट लघु आंसर यानी लघु उत्तर क्वेश्चन आपको लिखना है, यानी लघु उत्तर यदि आपको प्रश्न लिखना है तो आप अपना जो है कम से कम दो से जो है ढाई पेज लिखिए कम से कम, और थोड़ा दूरी दूरी करके आप अपना शब्द लिखिए, ठीक है। और यदि आपको लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन लिखना है तो आप कम से कम साथियों कम से कम उसको भी आप तीन से लेकर पाँच पेज तक लिखिए, ठीक है, कम से कम, और वो भी थोड़ा दूरे दूरे करके लिखिएगा ताकि देखने में आपको अच्छा लगे। और जितना ही आप, और बिल्कुल आप जो फ्रंट पे लिखेंगे, फ्रंट पे जो आप लिखेंगे वो बिल्कुल भी साफ साफ लिखेंगे, जो भी डिटेल आप अपना भरेंगे वहाँ पे बिल्कुल भी लिपा पोती आप नहीं करेंगे, एकदम क्लियर लिखेंगे तो आपकी, आपकी, आप, आपको जो नंबर साथियों असाइनमेंट का तीस नंबर का यदि आपका पेपर है तो तीस में कम से कम आपको अट्ठाईस नंबर मिले, ठीक है। तो इन बातों को आप अच्छी तरीके से ध्यान में देंगे ताकि आपको कोई भी असुविधा ना हो, आप अपना एग्जाम जो है अच्छा परसेंटेज आपका आ सके, ठीक है।